जय श्री कृष्णा। अभी हम लोग बात करने जा रहे हैं न्यूक्लियर फोर्सेस के बारे में, नाभिकीय बलों के बारे में बात करने जा रहे हैं। न्यूक्लियर फोर्सेस क्या होते हैं ये मैं आपको सिखाने जा रहा हूं। इसमें क्या होता है कि जैसे चार तरह के फंडामेंटल फोर्सेस आपने पढ़े थे जब आपको एन एल एम पढ़ाया गया था, तो जब फोर्सेस की बेसिक इंट्रोडक्शन आपको दी गई थी तो चार तरह के फंडामेंटल फोर्सेस आपको बताए गए थे। ये चार तरह के जो फंडामेंटल फोर्सेस थे ये कौन कौन फोर्सेस थे? एक तो आपका ग्रेविटेशनल फोर्स था, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स था, एक न्यूक्लियर फोर्स था और एक वीक न्यूक्लियर फोर्स था। तो ये न्यूक्लियर फोर्स जो है इसके बारे में अब हम लोग बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि अच्छा, जो न्यूक्लियर फोर्स होता है ये न्यूक्लियस के अंदर अंदर ही लगता है, इसका असर न्यूक्लियस के बाहर नहीं होता है। तो ये न्यूक्लियर फोर्स क्या होता है और ये किस तरह से आ, आ, काम करता है ये मैं आपको समझाने जा रहा हूं। पहले मैं आपको इसका कंसेप्ट समझाऊंगा, फिर इसके बारे में बात आपको लिखाऊंगा। जैसे मान लिया जाए कि ये न्यूक्लियस है और इस न्यूक्लियस के अंदर बहुत सारे प्रोटॉन, न्यूक्लियस के अंदर बहुत सारे प्रोटॉन, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन और सॉरी बहुत सारे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। और ये जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, न्यूट्रॉन तो मान लीजिए न्यूट्रल होता है, लेकिन प्रोटॉन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है। तो जैसे मान लीजिए बहुत सारे यहाँ पे प्रोटॉन्स हैं, तो ये सारे प्रोटॉन क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपेल करेंगे। अब एक दूसरे को रिपेल करेंगे। अच्छा, न्यूक्लियस का रेडियस क्या होता है? न्यूक्लियस का रेडियस जो है तीन चार फर्मी के आसपास होता है। फर्मी मतलब ten to the power minus fifteen metre. Ten to the power minus fifteen metre का मतलब एक बहुत ही बड़ा नंबर, इतना बड़ा नंबर है कि इतना मतलब इतना ही छोटा नंबर है कि वो मतलब मतलब कल्पना से हमारे बाहर है, इतना छोटा नंबर है। तो ये जो प्रोटॉन होते हैं वो एक दूसरे से बहुत कम दूरी पर होते हैं, बहुत ही ज्यादा कम दूरी पर होते हैं, और ये एक दूसरे पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिपल्शन अप्लाई करते हैं, बहुत ही तगड़ा रिपल्शन फोर्स अप्लाई करते हैं। मैं थोड़ा सा आपको नंबर से समझा रहा हूं। जैसे मान लीजिए दो प्रोटॉन हैं, दो प्रोटॉन एक दूसरे पे कितना फोर्स लगाएंगे, तो जो फोर्स होता है वो कितना होता है, K Q one Q two upon R square. Electrostatic force अगर हम देखें तो ये हो जाएगा nine into ten to the power nine, Q one है one point six into ten to the power minus nineteen, Q two भी one point six into ten to the power minus nineteen है, अपॉन are जो है, आर की जो वैल्यू है ये आ, मान लेते हैं कि ten to the power minus fifteen है, फेमटोमीटर में आता है ना, तो ten to the power minus fifteen मान लिया मैंने। अब जरा ध्यान से देखिए तो ये हो जाएगा one point six into one point six two point five six, तो nine into two point five six into ten to the power minus nineteen minus nineteen minus thirty eight, thirty eight में ये थर्टी ऊपर जाएगा तो थर्टी एट माइनस थर्टी जो हो जाएगा वो एट बचेगा, नाइन माइनस एट वन हो जाएगा, तो ये वन के बराबर हो गया। इसको मोटा मोटा दस ले लेता हूं मैं, इसको टू पॉइंट फाइव, तो ये पच्चीस हो जाएगा, और पच्चीस इंटू दस कितना हो जाएगा, ढाई सौ न्यूटन।
तो ये दो, मतलब एक नंबर में बता रहा हूं कि ये दो प्रोटॉन जो न्यूक्लियस के अंदर बैठे हुए हैं ये एक दूसरे पे ढाई सौ न्यूटन के बराबर इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन लगा रहे हैं। ढाई सौ न्यूटन के इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन का मतलब एक कोई लड़का है जिसका वजन पच्चीस किलोग्राम है, आप में से कुछ लोग होंगे पच्चीस का तो खैर कोई नहीं होगा, पैंतीस तीस किलो चालीस किलो तक होंगे। तो पच्चीस किलो का एक कोई मान लीजिए बच्चा है, दस साल का एक बच्चा है पच्चीस किलो का, उसका वजन जो है उसके बराबर फोर्स एक प्रोटॉन एक दूसरे प्रोटॉन पे अप्लाई कर रहा है। तो ये फोर्स आप सोचे कि जरा जरा से प्रोटॉन है और एक दूसरे के ऊपर इतना स्ट्रांग फोर्स अप्लाई कर रहे हैं। अगर इतना, अब इस न्यूक्लियस के अंदर बहुत सारे प्रोटॉन होते हैं, ये सारे प्रोटॉन एक दूसरे पे बहुत ही स्ट्रांग कूलम्बिक रिपल्शन अप्लाई कर रहे हैं, और अगर इन इस कूलम्बिक रिपल्शन को बैलेंस ना किया जाए तो न्यूक्लियस एक धमाके के साथ फट जाएगा। ये फोर्स इतना ज्यादा है, इतना अधिक अधिक फोर्सेस सारे ये एक दूसरे पे लगा रहे हैं कि न्यूक्लियस जो है उसको एक, एक एक्सप्लोजन होना चाहिए और एक्सप्लोजन के साथ न्यूक्लियस को फट जाना चाहिए। लेकिन न्यूक्लियस तो देखा गया कि हाईली स्टेबल होता है, बहुत ज्यादा स्टेबल होता है। कितना भी न्यूक्लियस पे चोट करो, बौछार करो और कितने भी उसके ऊपर फोर्स लगाओ, न्यूक्लियस जल्दी टूटता नहीं। तो होता क्या है वास्तव में कि ये जो ढाई सौ न्यूटन का फोर्स हम जिसकी बात कर रहे हैं, जो कूलम्बिक रिपल्शन है, इसको एक फोर्स होता है जो बैलेंस करता है और उसी उसी फोर्स को हम न्यूक्लियर फोर्स कहते हैं। फिर से मैं आप, आप अपनी बात को समराइज कर रहा हूं। मेरी बात यह है कि न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स होते हैं बहुत कम दूरी पे, ये प्रोटॉन एक दूसरे से बहुत ज्यादा नफरत करते हैं। नफरत करने का मतलब एक दूसरे पे बहुत ही स्ट्रांग रिपल्शन अप्लाई करते हैं, बहुत ज्यादा स्ट्रांग रिपल्शन अप्लाई करते हैं, तो उसके कारण न्यूक्लियस को टूट जाना चाहिए और हाईली अनस्टेबल होना चाहिए न्यूक्लियस को, लेकिन न्यूक्लियस बहुत ज्यादा स्टेबल होता है। तो वो इस कारण से होता है कि ये जो प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स और जो कुछ होते हैं इनमें एक एक और फोर्स लगता है, नेचर का एक फोर्स लगता है, उसे हम न्यूक्लियर फोर्स कहते हैं। और ये न्यूक्लियर फोर्स जो होता है वो नेचर का सबसे ताकतवर फोर्स है। अगर इन प्रोटॉनों को पास पास रखना है तो जो न्यूक्लियर फोर्स होना चाहिए वो तो उससे भी ताकतवर होना चाहिए ना, तभी तो रोक पाएगा ना, समझ रहे हो ना। दो लोग मान लो कि झगड़ा कर रहे हैं और कोई तीसरा आता है उनको अलग कर देता है ऐसे, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब कि दोनों से ज्यादा ताकतवर होगा तभी तो कर देता, नहीं दोनों मिलकर उसी को मारने लगेंगे। <laughs> कई बार ऐसा होता भी है, ठीक है। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि जो न्यूक्लियर फोर्स होता है वो strongest known force of the nature है। प्रकृति के अंदर जो बल हमें पता है उनमें सबसे ज्यादा ताकतवर होता है वो, क्योंकि वो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स तो वैसे भी बहुत ज्यादा ताकतवर होते हैं, उनको भी बैलेंस कर देता है, उनको बैलेंस कर देता है। तो ये नेचर का स्ट्रॉन्गेस्ट नोन फोर्स है, दुनिया में जो सबसे ताकतवर फोर्स अभी तक जो जानकारी है उसके हिसाब से ये दुनिया का स्ट्रॉन्गेस्ट नोन फोर्स है, ठीक है। तो अब मैं इस बात को जो मैंने आपको बताया इसको मैं लिख देता हूं, इसको नोट भी कर लेंगे। लिखें, inside nucleus very strong A very strong electrostatic electrostatic repulsion acts inside a nucleus. A very strong electrostatic repulsion acts. Nuclear forces balance these electrostatic forces. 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 Nuclear forces are strongest known force of nature. Nuclear forces are strongest known force of nature. ये दुनिया के सबसे ताकतवर फोर्स होते हैं, क्योंकि ये इलेक्ट्रोस्टैटिक को बैलेंस करते हैं तो ये उससे भी ज्यादा ताकतवर होते हैं। अभी तक ये दुनिया के सबसे ताकतवर फोर्स, अभी तक जो डिस्कवरी है उसमें सबसे ताकतवर ये माने गए हैं। अब ये जो न्यूक्लियर फोर्सेस होते हैं इनकी कुछ प्रॉपर्टीज होती है, इनके कुछ गुण होते हैं। तो क्या क्या इनके गुण होते हैं उनके बारे में बात करेंगे, गुण अवगुण जो भी है उसके बारे में बात करेंगे, प्रॉपर्टीज, ठीक है। इनकी प्रॉपर्टीज क्या होती है? सबसे मतलब जो पहली प्रॉपर्टी वो तो मैंने लिखी थी कि ये स्ट्रॉन्गेस्ट नोन फोर्स होते हैं नेचर के, सबसे ज्यादा जो ताकतवर फोर्स है उसके अंदर ही आते हैं, ठीक है। और इनकी खास बात ये होती है कि ये न्यूक्लियस के बस अंदर अंदर ही लगते हैं। तो अगर ये न्यूक्लियस के अंदर अंदर ही लगते हैं तो इनको हम लोग शॉर्ट रेंज फोर्स कहते हैं। शॉर्ट रेंज, जैसे ग्रेविटेशन जो होता है लॉन्ग रेंज होता है, ये गैलेक्सी दूसरी गैलेक्सी पे भी फोर्स लगाएगी, सूरज जो है धरती पे भी लगाएगा, क्योंकि लॉन्ग रेंज है, बहुत ज्यादा दूर तक उसका असर होता है। तो जो न्यूक्लियर फोर्स होते हैं ये शॉर्ट रेंज फोर्सेस होते हैं, ये बहुत ही मतलब न्यूक्लियस के अंदर अंदर ही ऐड करते हैं, तो इसलिए हम लोग इनका असर जो होता है बस न्यूक्लियस के अंदर ही होता है, बाहर इनका असर ज्यादा नहीं होता है। तो ये शॉर्ट रेंज फोर्सेस हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट इसके अंदर मैं लिख रहा हूं, these are short range forces.
These are short range forces. ये जो फोर्सेस है ये शॉर्ट रेंज होते हैं, इनकी रेंज ज्यादा नहीं होती, ये बस न्यूक्लियस के अंदर अंदर ही लगते हैं, न्यूक्लियस के बाहर ये एक्ट नहीं करते। दूसरा इसके अंदर बात है कि जैसे बाकी और जो फोर्सेज आपने पढ़े हैं K Q one Q two upon R square, ये सेंट्रल फोर्स होते हैं। मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स सेंट्रल कहा जाता है। सेंट्रल इसलिए कहा जाता है कि किसी पर्टिकुलर पॉइंट की तरफ डायरेक्टेड होते हैं। जैसे धरती जो भी फोर्स लगाएगी धरती के सेंटर की तरफ डायरेक्टेड होगा। कोई charge Q capital Q small q पे जो लगाएगा वो उस कैपिटल क्यू के सेंटर की तरफ डायरेक्टेड होगा। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स सेंट्रल फोर्सेस होते हैं, किसी खास बिंदु की तरफ डायरेक्टेड होते हैं, लेकिन ये सेंट्रल फोर्सेस नहीं होते हैं। और जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक और ग्रेविटेशनल फोर्स होते थे तो उनमें जो फोर्स आता था वन अपॉन are square पर डिपेंड करता था, इनवर्स स्क्वायर फोर्सेस हम कहते थे उनको, क्योंकि ग्रेविटेशन में भी वन अपॉन are square आता है और उसमें भी वन अपॉन are square आता है। तो ये ना तो इनवर्स स्क्वायर फोर्स होता है, वन अपॉन are square पर डिपेंड नहीं करता, और ना ये सेंट्रल फोर्स होता है। ठीक है, तो neither central nor inverse square लिख लेते हैं, this is neither central, this is neither central nor inverse square, this is neither central nor inverse square. ना तो ये सेंट्रल फोर्स होते हैं और ना ये इनवर्स स्क्वायर होते हैं। ठीक है, अब ये डिपेंड किस पे किस पे करते हैं। अब ये अच्छा, इसमें ये एक भी बात होती है कि ये मतलब ऐसा नहीं, निश्चित नियम नहीं है कि ये अट्रैक्टिव होंगे या रिपल्सिव होंगे। इसमें जो एन सी ई आर टी के अंदर लिखा है वो ये है कि ज़ीरो पॉइंट एट फर्मी से अगर डिस्टेंस कम हो गई तो ये रिपल्सिव हो जाते हैं, और अगर डिस्टेंस न्यूक्लियॉन्स के बीच में ज़ीरो पॉइंट एट फर्मी से ज्यादा हो गई तो ये अट्रैक्टिव हो जाते हैं। तो ये अट्रैक्टिव रिपल्सिव दोनों हो सकते हैं, दोनों पॉसिबिलिटी है। अट्रैक्टिव भी हो सकते हैं, दूरी बहुत ज्यादा कम हो जाएगी, ज़ीरो पॉइंट एट फर्मी से कम हो जाएगी तो ये रिपल्सिव हो जाएंगे, और दूरी अगर ज़ीरो पॉइंट एट फर्मी से ज्यादा हो गई तो ये रिपल्सिव अट्रैक्टिव हो जाएंगे। ठीक है, तो ये लिख दे रहा हूं, they can be either repulsive और attractive, they can be either repulsive और अट्रैक्टिव। रिपल्सिव भी हो सकते हैं, अट्रैक्टिव भी हो सकते हैं। इसमें ग्राफ भी बनाते हैं, वो ग्राफ भी अभी मैं बनाऊंगा। ये फोर्सेज जो होते हैं अट्रैक्टिव भी हो सकते हैं, रिपल्सिव भी हो सकते हैं। अब एक बात इसके अंदर और समझिएगा, सोचने समझिएगा और इसको भी मैं नोट कराऊंगा। जैसे प्रोटॉन है, बहुत सारे प्रोटॉन हैं, बहुत सारे न्यूट्रॉन हैं, प्रोटॉन प्रोटॉन को रिपेल करेगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन होगा। तो अब ये जो न्यूक्लियर फोर्सेस होते हैं, ये ये जो फोर्सेस होते हैं, ये ऐसा नहीं कि सिर्फ प्रोटॉन प्रोटॉन पे लगाएगा, ये प्रोटॉन न्यूट्रॉन पे भी लगाता है, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन, मतलब न्यूक्लियर फोर्सेस इस बात पे डिपेंड नहीं करते कि न्यूक्लियॉन कौन सा है, प्रोटॉन है या न्यूट्रॉन है। न्यूट्रॉन पे भी वैसे ही लगेगा, प्रोटॉन पे भी वैसे ही लगेगा, मतलब ये न्यूक्लियॉन के नेचर पे डिपेंड नहीं करते। प्रोटॉन प्रोटॉन भी आपस में लगाएंगे, न्यूट्रॉन प्रोटॉन भी लगाएंगे और न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन भी आपस में लगाएंगे। इसका चार्ज से कोई रिश्ता नहीं है। जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का चार्ज से रिश्ता होता है, जिसपे चार्ज होगा वही लगेगा, इसका चार्ज वार्ज से कोई रिश्ता नहीं है। ये न्यूक्लियॉन के नेचर के इंडिपेंडेंट होता है, न्यूक्लियॉन के नेचर पर डिपेंड नहीं करेगा। प्रोटॉन प्रोटॉन में भी उतना ही लगे, मतलब वो बाकी सब चीजें अगर सेम रखी जाए तो प्रोटॉन प्रोटॉन में भी वही लगेगा, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन में भी वही लगेगा, न्यूट्रॉन प्रोटॉन में भी वही लगेगा। तो ये फोर्स न्यूक्लियॉन के नेचर पर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। ये भी इसकी एक प्रॉपर्टी है, this force is independent of the this force is independent of the nature of the nucleon. This force is independent of the nature of the nucleon. जो न्यूक्लियॉन का नेचर है उससे ये स्वतंत्र होता है। This force is independent of the nature of the nucleon. Nucleon के नेचर पर डिपेंड नहीं करता है, जो भी न्यूक्लियॉन है उसका जो भी नेचर है उस पर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। उसके अलावा ये भी बताते हैं बड़ा मिस्टीरियस टाइप का फोर्स होता है। ऐसा बताते हैं कि ये स्पिन पे भी डिपेंड करता है। स्पिन जो होती है, जो न्यूक्लियॉन्स की स्पिन होती है, अगर सेम स्पिन रहती है तो ये ज्यादा लगता है और अपोजिट स्पिन होती है तो कम लगता है। तो ये जो फोर्स होता है वो न्यूक्लियॉन के स्पिन पे भी डिपेंड करता है। लिख देता हूं मैं, this force depends upon upon the spin of the nucleon. This force depends upon the spin of the nucleon. ये जो फोर्स है वो न्यूक्लियॉन की स्पिन पर डिपेंड करता है। उसके अलावा ऐसा बताते हैं कि ये जो फोर्स होता है ये न्यूक्लियॉन की पेयरिंग पे भी डिपेंड करता है। अगर न्यूक्लियॉन बहुत ज्यादा अच्छे से पेयर्ड है तो स्टेबिलिटी, न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी ज्यादा होती है, अगर उतने अच्छे से पेयर्ड नहीं है, अनपेयर्ड है, तो स्टेबिलिटी कम होती है, ठीक है। तो ये पेयरिंग पे भी डिपेंड करता है। This force depends upon depends upon the pairing of the nucleons.
This force depends upon the pairing of the nucleons. ये जो फोर्स होता है वो न्यूक्लियॉन की पेयरिंग पर डिपेंड करता है, जो भी न्यूक्लियॉन्स होते हैं उनकी पेयरिंग पर डिपेंड करता है, ठीक है। और ये जो फोर्स होता है इसके बारे में एक और छोटी सी बात बता रहा हूं मैं, ये नोट कर लीजिए यहां तक, मेरे ख्याल से ये लिख लिया होगा पहला वाला पॉइंट, इसको मिटा देता हूं मैं। ये जो फोर्स है, न्यूक्लियर फोर्स जो होता है, इसकी पोटेंशियल एनर्जी और डिस्टेंस, डिस्टेंस आपकी फेमटोमीटर या फर्मी में है और पोटेंशियल एनर्जी इधर है, इसके बीच ग्राफ जो बनता है कुछ इस टाइप से बनता है, इस टाइप से। और ये जो डिस्टेंस आती है ये ये ज़ीरो पॉइंट एट फर्मी के बराबर आती है। देखो F बराबर फोर्स और पोटेंशियल एनर्जी का जो रिलेशन है F, ये बराबर होता है minus d U upon d R. तो इस जगह पर अच्छा d U upon d R मतलब you are curve का जो you are curve का स्लोप होगा वही पोटेंशियल एनर्जी होगी। तो इस जगह पे आप देखें स्लोप जीरो आ रहा है, यानी जब डिस्टेंस ज़ीरो पॉइंट एट फर्मी होगी तो न्यूक्लियर फोर्स जीरो होगा। अगर डिस्टेंस ज़ीरो पॉइंट एट फर्मी से ज्यादा हो गई तो देखिए d U by d R यहाँ पे पॉजिटिव आएगा तो फोर्स नेगेटिव हो जाएगा, यानी अट्रैक्टिव हो जाएगा। अगर डिस्टेंस ज़ीरो पॉइंट एट फर्मी से कम हो गई तो ये फोर्स जो आएगा वो नेगेटिव आएगा, एक दो माइनस मिला के प्लस हो जाएगा, पॉजिटिव यानी रिपल्सिव हो जाएगा। तो ज़ीरो पॉइंट एट फर्मी से कम, ये जो डिस्टेंस मैंने लिखाई थी कि अट्रैक्टिव या रिपल्सिव दोनों हो सकता है, वो बात यहाँ पर आ रही है इस ग्राफ के अंदर कि ज़ीरो पॉइंट एट फर्मी से कम होगा तो रिपल्सिव होगा, ज़ीरो पॉइंट एट फर्मी से ज्यादा होगा तो अट्रैक्टिव होगा। तो ये भी इस फोर्स की एक खा, मतलब खास बात होती है, पहचान होती है। ये सारे पॉइंट्स आप लोग नोट कर लें। अब एक इसमें ये बात आती है, इससे जुड़ा स्टेबिलिटी से, न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी से जुड़ा हुआ एक सवाल आता है कि जैसे मान लीजिए मैं न्यूक्लियस है और उसका साइज बढ़ाना चाहता हूं, तो न्यूक्लियस का साइज बढ़ाने के लिए मैं ऐसा भी कर सकता हूं कि न्यूट्रॉन बढ़ाऊंगा तो भी न्यूक्लियस का साइज बढ़ेगा, प्रोटॉन बढ़ाऊंगा तो भी न्यूक्लियस का साइज बढ़ेगा। तो इसमें एक सवाल ये पैदा होता है कि मैं चाहता हूं कि न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी बनी रहे या न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी बढ़ती जाए, और मैं साइज भी बढ़ाना चाहता हूं, तो न्यूट्रॉन बढ़ाने से फायदा होगा या प्रोटॉन बढ़ाने से? मतलब न्यूट्रॉनों की संख्या अगर हम बढ़ाएंगे तो स्टेबिलिटी बढ़ेगी या प्रोटॉनों की संख्या बढ़ाएंगे तो स्टेबिलिटी बढ़ेगी? न्यूट्रॉनों की संख्या बढ़ाने से स्टेबिलिटी बढ़ेगी। उसकी उसका कारण क्या है? उसका कारण बहुत ऑब्वियस सा है कि अगर आप न्यूट्रॉनों की संख्या बढ़ाएंगे तो न्यूट्रॉन तो एक दूसरे को रिपेल नहीं करेंगे, अट्रैक्ट तो करेंगे, अट्रैक्ट तो करेंगे ही भाई, अट्रैक्ट न्यूक्लियर फोर्स तो लगता ही है ना, न्यूट्रॉन में भी लगता है, प्रोटॉन सब में लगता है, तो अट्रैक्शन तो लगेगा न्यूट्रॉनों के बीच, लेकिन रिपल्शन नहीं लगेगा। तो अब अट्रैक्शन बढ़ता जाएगा, रिपल्शन जो है कम होता जाएगा, तो ओवरऑल स्टेबिलिटी बढ़ती जाती है। तो अगर आप न्यूक्लियस के अंदर न्यूट्रॉनों की संख्या बढ़ाएंगे तो न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी बढ़ेगी। अगर आप थोड़ा सा देखें पीरियोडिक टेबल को देखें तो आपको ये बात रियलाइज भी हो जाएगी। जैसे जैसे साइज बढ़ता है, जैसे जैसे साइज बढ़ता है, स्टेबल जो न्यूक्लियाई होते हैं उसमें न्यूट्रॉन बढ़ते जाते हैं। जैसे दस तक, दस में आता है शायद आ, कौन सा आता है, नियान आता है ना, Z is equal to ten किसका होता है, नियान का ही होता है। तो नियान के बाद अब जैसे दस के बाद ग्यारह जो है सोडियम आया, तो उसमें कितने प्रोटॉन होते हैं, कितने न्यूट्रॉन होते हैं?
प्रोटॉन कितने होते हैं? ग्यारह। प्रोटॉन कितने होते हैं? न्यूट्रॉन जो होते हैं कितने होते हैं? बारह होते हैं। हाँ, अब आप देखते हैं पीरियोडिक टेबल में, तो जैसे जैसे पीरियोडिक टेबल में आप आगे बढ़ेंगे जो एन बाई पी रेशियो है, माने न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का जो रेशियो है बढ़ता चला जाएगा। जैसे मुझे लोहे का याद आ रहा है छब्बीस होता है और छप्पन होता है, तो इसमें छब्बीस प्रोटॉन होंगे और तीस न्यूट्रॉन होंगे। और जैसे जैसे आप आगे बढ़ते चले जाएंगे वैसे वैसे आप देखेंगे कि प्रोटॉन भी बढ़ रहे हैं लेकिन न्यूट्रॉन ज्यादा बढ़ रहे हैं। न्यूट्रॉन के ज्यादा बढ़ने से न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी बढ़ती जाती है, क्योंकि न्यूट्रॉन आपस में रिपल तो करेंगे नहीं, अट्रैक्शन तो करेंगे, क्योंकि न्यूक्लियर फोर्स तो न्यूट्रॉन प्रोटॉन सब में लगता है। तो जो न्यूट्रॉन होंगे वो रिपल तो कर नहीं रहे हैं लेकिन अट्रैक्ट कर रहे हैं, इसलिए न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी बढ़ती जाती है। तो जैसे जैसे एन बाई पी रेशियो बढ़ता जाता है वैसे वैसे जो न्यूक्लियस होता है वो ज्यादा स्टेबल होता जाता है। अब लेकिन ये होता है ना कि अति हर चीज की खराब होती है, अति सर्वत्र वर्जयेत। तो अब जब ऐसा बताते हैं कि एन बाई पी रेशियो अगर वन पॉइंट सिक्स को पार कर जाता है तो न्यूक्लियस की जो है वो अनस्टेबल होने लग जाता है, न्यूक्लियस जो है वो अनस्टेबल होने लग जाता है। उसका भी कारण बताते हैं, उसका कारण ये बताते हैं कि एन बाई पी रेशियो अगर वन पॉइंट सिक्स को पार कर गया तो न्यूट्रॉन तो बहुत सारे बढ़ गए, लेकिन न्यूट्रॉन बढ़ने के साथ साथ अनपेयर्ड न्यूट्रॉन भी बहुत बढ़ गए। जैसे अगर रेशियो वन पॉइंट सिक्स हो गया तो जैसे मान लो आपके पचास प्रोटॉन है, सत्तर न्यूट्रॉन है, तो पचास प्रोटॉन पचास न्यूट्रॉन तो पेयरिंग कर लिए, बीस न्यूट्रॉन अनपेयर्ड रह गए। जो अनपेयर्ड रहते हैं उन तो अनपेयर्ड होने की वजह से स्टेबिलिटी जो होती है उसका लॉस हो जाता है, स्टेबिलिटी का नुकसान होता है। पेयरिंग पे भी डिपेंड करता है ना न्यूक्लियर फोर्स, इस बात पे भी डिपेंड करता है कि कितना प्रॉपरली पेयर्ड है। तो एन बाई पी रेशियो अगर आप बढ़ाएंगे तो शुरू में स्टेबिलिटी बढ़ती जाती है, लेकिन अगर N by P ratio one point six को पार कर जाता है तो न्यूक्लियस अनस्टेबल हो जाता है, क्योंकि उस समय अनपेयर्ड न्यूक्लियॉनों की संख्या बहुत अधिक हो जाती है। जो अनपेयर्ड न्यूक्लियॉन है उनकी संख्या बहुत अधिक होने की वजह से न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी घटने लगती है। तो ये काम की बात है, इस पे सवाल बनता है तो वो मैं आपको लिखा देता हूं। The stability increases when N by P ratio, the stability increases when N by P ratio ratio increases when N by P ratio is one point six, the stability The nucleus becomes unstable when N by P ratio increases. When N by P ratio is one point six, the nucleus becomes unstable. The nucleus becomes unstable because the number of the number of unpaired because the number of unpaired nucleons becomes high. जैसे जैसे आप N by P ratio बढ़ाएंगे स्टेबिलिटी बढ़ती जाएगी, लेकिन जब ये N by P ratio one point six या उससे अधिक हो जाता है तो न्यूक्लियस जो है वो अनस्टेबल हो जाता है, क्योंकि पेयरिंग जो है वो लॉस हो जाता है। पेयरिंग पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। अनस्टेबिलिटी जो है वो अगर अनपेयर्ड न्यूक्लियनों की संख्या बढ़ जाती है तो स्टेबिलिटी, ये मतलब प्रकृति में भी आप देख सकते हो। जैसे कोई आमतौर पे हमारे जो हिंदुस्तानी परिवार होते हैं उसमें जैसे कोई लड़का होता है बहुत नालायक टाइप का होता है, ठीक है, इधर उधर भागता रहता है और काम धंधे नहीं करता, कुछ नहीं करता, तो घर वाले कहते हैं इसकी शादी कर दो सही हो जाएगा, ऐसा बोलते हैं ना, सुना होगा, ये ये इसकी शादी कर दो। तो शादी करने का मतलब क्या हुआ, पेयरिंग कर दी गई। पेयरिंग जैसे ही होगी वैसे ही स्टेबिलिटी की वैल्यू जो होती है वो बढ़ जाती है। स्टेबिलिटी जो है, आप इसको प्रकृति में भी देख सकते हैं इस नियम को, कि जितना ज्यादा प्रॉपरली पेयर्ड होगा स्टेबिलिटी उतनी अधिक होगी। अनपेयर्ड की संख्या बहुत अधिक हो जाएगी तो स्टेबिलिटी का लॉस हो जाएगा, सिस्टम अनस्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो वन पॉइंट सिक्स तक तो ठीक है, उसके बाद फिर क्या होता है कि अनपेयर्ड न्यूक्लियन जब बहुत अधिक हो जाते हैं तो जो स्टेबिलिटी है वो खत्म हो जाती है। ये न्यूक्लियर फोर्स की कहानी रही। अब उसके बाद इसी के अंदर एक और आता है वीक न्यूक्लियर फोर्स। ये तो न्यूक्लियर फोर्स रहा, अब एक वीक न्यूक्लियर फोर्स आता है, वो यहीं पे बताने जा रहा हूं मैं, वीक न्यूक्लियर फोर्स। मैं बार बार ये बात बोलता हूं कि जो जब से डिस्कवरी चल रही, खोजबीन चल रही है, जो सबसे छोटा पार्टिकल है उसको खोजने की कोशिश हो रही है। पहले लोगों ने बात करी कि नहीं मॉलिक्यूल होता है, फिर बोला एटम होता है, फिर बोले न्यूट्रॉन प्रोटॉन होते हैं, फिर बोले कि न्यूट्रॉन प्रोटॉन के अंदर क्वार्क्स होते हैं, अब क्वार्क के बाद गॉड पार्टिकल आ रहा है, मतलब पूरी एक कहानी चल रही है, छोटे से छोटा छोटे से छोटा पार्टिकल खोजने की कोशिश की जा रही है। इसी कड़ी में एक वीक न्यूक्लियर फोर्स का कंसेप्ट आता है। ये वीक न्यूक्लियर फोर्स का कंसेप्ट ऐसे आता है कि जैसे मान लो कि कोई न्यूट्रॉन है, तो अब न्यूट्रॉन जो है इसको भी तो भगवान ने बनाया होगा, भगवान का मतलब नेचर, गॉड, क्रिएटर जो भी आप मानते हो, इसको भी बनाया होगा। तो इसको भी बनाया होगा तो कोई ना कोई फोर्सेस जो होंगे इसको बाइंड करने वाले होंगे। न्यूट्रॉन के अंदर अंदर कुछ ऐसे फोर्सेस होंगे जो न्यूट्रॉन को बाइंड कर रहे होंगे, इकट्ठा कर रहे होंगे, या प्रोटॉन के अंदर भी कुछ ऐसे फोर्सेस होंगे जो प्रोटॉन को बनाते हैं। जैसे लड्डू बनाया जाता है, लड्डू बनाने के लिए या तो घी बहुत अधिक कर दिया जाएगा, या खोआ अधिक कर दिया जाएगा, या गोंद भी डालते हैं लोग, गोंद के भी लड्डू होते हैं, तो वो बाइंड करता है उनको। बाइंड करने का मतलब उनको अभी लड्डू जो बनाया जाए उसके अंदर कोई बाइंडिंग ना हो तो सारे उसके जो दाने हैं वो अलग अलग हो जाएंगे। तो इसी तरह से आप मतलब फील दिलाने के लिए कह रहा हूँ, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन जो होते हैं, इन न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को भी बनाया गया है, बनाया गया है तो इनके भी कुछ ना कुछ बाइंडिंग फोर्सेस होंगे। तो वो जो बाइंडिंग फोर्सेस होते हैं उन्हीं को वीक न्यूक्लियर फोर्सेस कहते हैं। ये जो वीक न्यूक्लियर फोर्सेस होते हैं ये न्यूक्लियॉन की स्टेबिलिटी के लिए जिम्मेदार होते हैं। न्यूट्रॉन या प्रोटॉन जब बनेगा तो उसको बाइंड करने वाला, उसका उसको इकट्ठा करने वाला जो फोर्स होता है उसे हम लोग वीक न्यूक्लियर फोर्स कहते हैं। और ये ये शॉर्टेस्ट रेंज फोर्स कहा जाता है। शॉर्टेस्ट रेंज इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसका जो असर होता है वो बस न्यूक्लियॉन के अंदर अंदर होता है, माने प्रोटॉन के बाहर भी, प्रोटॉन के अंदर अंदर होगा या न्यूट्रॉन के अंदर अंदर होगा, न्यूट्रॉन प्रोटॉन के बाहर इसका असर नहीं होता है। तो ये जो फोर्सेज होते हैं ये न्यूक्लियॉन की स्टेबिलिटी के लिए जिम्मेदार होते हैं। शॉर्टेस्ट रेंज फोर्स होते हैं क्योंकि इनका जो असर होता है वो न्यूक्लियॉन के बाहर नहीं होता और ये अट्रैक्टिव इन नेचर होते हैं। बहुत ज्यादा इन फोर्सेस के बारे में पता नहीं है, मतलब न्यूक्लियॉन जो है वैसे एटम ही बहुत छोटा होता है। क्या हो गया? तो जैसे चार जो फंडामेंटल फोर्सेस होते थे उसमें कल हम लोगों ने ये देखा था कि वीक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्सेस क्या होते हैं। अभी हम लोग वीक न्यूक्लियर फोर्सेस के बारे में बात करने जा रहे हैं। वीक न्यूक्लियर फोर्सेस जो होते हैं वो वीक न्यूक्लियर फोर्सेस, तो ये जो वीक न्यूक्लियर फोर्सेस होते हैं ये इनके बारे में बहुत ज्यादा जानकारी अवेलेबल नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ इंफॉर्मेशन इनके बारे में है। ये जो जैसे न्यूट्रॉन या प्रोटॉन होते हैं, मान लेते हैं ये न्यूट्रॉन है या प्रोटॉन है, तो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को बांधने के लिए, मतलब कोई भी चीज है अगर बनेगी तो कोई ना कोई उसका बाइंडिंग फोर्स होगा, कोई ना कोई, जैसे ये बिल्डिंग बनेगी तो यहाँ पर बाइंडिंग फोर्स जो होता है वो सीमेंट होता है। सीमेंट नहीं हो, ईंट के ऊपर ईंट के ऊपर ईंट के ऊपर ईंट रख दे तो बिल्डिंग तो नहीं बनेगी ना, फिर वो गिर जाएगी। तो जो बाइंडिंग फोर्स है वो बाइंडिंग फोर्स कुछ ना कुछ होता है। कोई भी चीज अगर बनेगी तो उसका बाइंडिंग फोर्स होता है, उसको जोड़ने वाली चीज होती है, ठीक है। कई जगह पे ग्लू होती है, कई जगह पे सीमेंट होती है, तो कोई ना कोई बाइंडिंग जो है वो होती है उसके अंदर। तो यहाँ पर जो न्यूक्लियर फोर्स होता है ना, न्यूक्लियॉन के अंदर अंदर रहता है, वो न्यूक्लियॉन की स्टेबिलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। न्यूक्लियॉन्स जो होते हैं उनकी स्टेबिलिटी के लिए जिम्मेदार होता है बाइंडिंग फोर्स जो होता है। तो इस बात को यहाँ पर हम नोट कर लेते हैं। This force is responsible This force is responsible for the stability stability of nucleons. This force is responsible for the stability of nucleons. Nucleons की स्टेबिलिटी के लिए जिम्मेदार होता है और ये बस न्यूक्लियॉन्स के अंदर अंदर ही लगता है, जो न्यूक्लियॉन होते हैं उसके अंदर ही लगता है, उसके बाहर नहीं लगता है। तो this force acts only within a nucleon, बस ये न्यूक्लियॉन के अंदर अंदर ही रहता है। और चूंकि ये न्यूक्लियॉन के अंदर अंदर ही रहता है तो ये दुनिया का शॉर्टेस्ट रेंज फोर्स है। शॉर्टेस्ट रेंज, इसकी रेंज सबसे कम होती है। सबसे ज्यादा रेंज होती है ग्रेविटेशनल फोर्स की, उसके बाद आती है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की, उसके बाद आती है न्यूक्लियर फोर्स की, और सबसे कम जो रेंज होती है ये वीक न्यूक्लियर फोर्स की होती है। बस न्यूक्लियॉन के अंदर अंदर, न्यूट्रॉन या प्रोटॉन के अंदर अंदर का फोर्स होता है। तो this is the this is this is the shortest range force, shortest range force, this is the shortest range force. ये शॉर्टेस्ट रेंज का फोर्स होता है, जो सबसे कम रेंज होती है जिस फोर्स की, वो ये है। इससे कम रेंज का फोर्स नहीं होता है। This is the shortest range force, सबसे कम रेंज का फोर्स होता है। ठीक है, तो ये चार जो फंडामेंटल फोर्सेस होते हैं, उन चार फंडामेंटल फोर्सेस में सबसे कम रेंज वाला फोर्स होता है। ये न्यूक्लियॉन की स्टेबिलिटी के लिए जिम्मेदार होता है। I I T में जो सवाल आया था एक बार इस फोर्स से जुड़ा हुआ, मुझे याद है, ये फोर्स तब इन्वॉल्व होता है जब न्यूट्रॉन या प्रोटॉन टूटेंगे। न्यूट्रॉन प्रोटॉन में टूटेगा, प्रोटॉन न्यूट्रॉन में टूटेगा। भाई न्यूट्रॉन टूट रहा है, इसका मतलब उसके अंदर के फोर्सेस में कुछ फर्क पड़ रहा होगा ना। ये न्यूट्रॉन या प्रोटॉन के अंदर अंदर के फोर्सेस होते हैं। तो ये जो फोर्स होता है वो तब इन्वॉल्व होता है जब न्यूट्रॉन या प्रोटॉन का इंटर कन्वर्जन होता है, या इसी बात को हम ऐसे बोलते हैं कि जब न्यूट्रिनो या एंटी न्यूट्रिनो निकलता है तब ये फोर्स इन्वॉल्व होता है। कैसे? न्यूट्रिनो कब निकलेगा बताया था आपको, जब प्रोटॉन टूटेगा तो न्यूट्रिनो निकलेगा, न्यूट्रिनो निकलेगा, इसका प्रोटॉन टूट रहा है तो प्रोटॉन के अंदर के फोर्सेस में कुछ ना कुछ परिवर्तन हुआ होगा। तो ये फोर्सेस न्यूट्रिनो या एंटी न्यूट्रिनो जब भी निकलते हैं तो ये फोर्सेस इन्वॉल्व हो जाते हैं, या जब भी न्यूट्रॉन का प्रोटॉन में, प्रोटॉन का न्यूट्रॉन में कन्वर्जन होता है तो ये जो फोर्सेस होते हैं वो इन्वॉल्व होते हैं, वीक न्यूक्लियर फोर्सेस। ठीक है, अब जैसे इसके अंदर एक छोटा सा सवाल आता है, दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, कुछ दूरी पे रखे गए हैं, मान लेते हैं कि एक मीटर की दूरी पे रखे गए हैं, ठीक है। दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, एक मीटर की दूरी पे रखे गए हैं। इसमें एक सवाल आता है, arrange the fundamental forces forces in ascending order. इनके बीच जो फंडामेंटल फोर्सेस, फंडामेंटल फोर्सेस चार होते हैं ना, gravitational, electromagnetic, nuclear, weak nuclear. तो ये चार जो फंडामेंटल फोर्सेस हैं इलेक्ट्रॉनों के बीच में लग रहे होंगे, तो असेंडिंग ऑर्डर में उनको बढ़ते हुए क्रम में आपको अरेंज करना है। चारों फंडामेंटल फोर्सेस को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो बताएं भाई क्या ऑर्डर होगा?
ई एम एफ ज़्यादा होगा सबसे ज़्यादा।
असेंडिंग का मतलब बढ़ता हुआ, बढ़ता हुआ क्रम। तो सबसे कम पहले क्या होगा?
वीक न्यूक्लियर फोर्स है
वीक न्यूक्लियर फोर्स, फिर उसके बाद न्यूक्लियर फोर्स, फिर फिर ग्रेविटेशनल, फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक।
gravitational
अब ध्यान से सुने, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन जो है इनके बीच न्यूक्लियर फोर्स लगेगा ही नहीं। न्यूक्लियर फोर्स किसके किसके बीच लगता है? न्यूट्रॉन प्रोटॉन के बीच। तो ना तो न्यूक्लियर फोर्स इलेक्ट्रॉनों में लगेगा और ना वीक न्यूक्लियर लगेगा, तो न्यूक्लियर और वीक न्यूक्लियर दोनों जीरो हो जाएंगे, दोनों लगेंगे नहीं। न्यूक्लियर फोर्सेस तो न्यूक्लियॉन के अंदर का फिनोमेना है ना, न्यूक्लियस के अंदर का फिनोमेना है, तो न्यूक्लियर फोर्स सबसे कम होगा और वीक फोर्स जो होगा उसके बाद दोनों जीरो होंगे, और फिर उसके बाद ग्रेविटेशनल फोर्स होगा और फिर उसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होगा। क्योंकि न्यूक्लियर फोर्सेस इलेक्ट्रॉनों में नहीं लगते, वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के अंदर ही लगते हैं, तो ये इस तरह का इनका एक अरेंजमेंट हम बना सकते हैं। तो जैसे ये nuclear, weak nuclear, strong nuclear, इन सब फोर्सेस के बारे में देखा। अब इसके अंदर एक कंसेप्ट आता है इस चैप्टर में, जिसकी वजह से हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं, और वो जो कंसेप्ट है सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, उसको हम लोग कहते हैं mass defect. Mass defect, mass defect इसको दिखाते हैं हम लोग डेल्टा एम से, मेजर एम यू में करते हैं, और हिंदी में इसको कहते हैं द्रव्यमान क्षति। मास डिफेक्ट या द्रव्यमान क्षति इसका नाम हिंदी में है। होता क्या है मास डिफेक्ट? बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज है। जैसे मान लीजिए कि एक किलो गेहूं में एक किलो चावल मिला दिया जाए तो मास, टोटल मास कितना आएगा? दो किलो आएगा। कॉमन सेंस की बात यही है। जब से जैसे नॉर्मल अगर कहीं भी आप करेंगे तो दो चीजों को जोड़ेंगे तो दो प्लस तीन स्केलर होता है मास, तो दो प्लस तीन जो होगा वो पांच हो जाएगा, पांच प्लस छह ग्यारह हो जाएगा। तो ये बड़ी सामान्य सी बात है कि भाई कोई भी चीज, किसी भी चीज का जो मास होगा उसके कॉन्स्टिट्यूएंट के मास के बराबर होगा। किसी भी चीज का मास जिनसे जिनसे वो मिलकर बना हुआ है उसके मास के बराबर होगा। ये notion बहुत समय तक चलता रहा। फिर जब बाद में लोगों ने एटॉमिक मास को मेजर किया, जब न्यूक्लियर एटम के मास को वास्तव में एक तो हो गया कि थ्योरी दी गई और एक हुआ कि एटम के मास को मेजर करना स्टार्ट किया, तो एक बड़ी अजीब सी बात पता चली अजीब सी बात यह पता चली कि कोई भी जो न्यूक्लियस होता है, कोई भी जो न्यूक्लियस होता है वो उस न्यूक्लियस का मास जिन न्यूक्लियॉन से मिलकर के बना होता है उनके मास से थोड़ा सा कम आता है। कोई भी न्यूक्लियस है तो उसका जो मास आएगा वो उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स, कॉन्स्टिट्यूएंट्स का मतलब जिनसे वो मिलकर के बना हुआ है उनके मास से थोड़ा सा कम आता है, और मास में ये जो कमी है उसी कमी को मास डिफेक्ट बोला गया। जैसे मैं आपको समझा रहा हूं, मान लीजिए कि हम बोलते हैं two H E four, two H E four मान लिया कोई एक न्यूक्लियस है, हीलियम का न्यूक्लियस है मान लेते हैं। अब हीलियम का न्यूक्लियस किससे किससे मिलकर बना हुआ है? दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन। तो अब अगर हम दो प्रोटॉन का मास निकालें और दो न्यूट्रॉन का मास निकालें तो कॉमन सेंस के हिसाब से दो प्रोटॉन और दो दो न्यूट्रॉन का अगर मास निकालें तो कॉमन सेंस के हिसाब से इसका जो मास होना चाहिए, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का जो मास होना चाहिए वो हीलियम न्यूक्लियस के मास से के मुकाबले थोड़ा सा, एक्सक्यूज मी, हाँ, तो जो न्यूक्लियस का मास होता है उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स के मास से थोड़ा सा कम होता है। जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट का मास होता है उससे वो थोड़ा सा कम आता है। जैसे मान लीजिए मैं एग्जांपल दे रहा हूं हीलियम न्यूक्लियस है, तो हीलियम का जो न्यूक्लियस है उसका दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन से मिलकर बना हुआ है, तो दो प्रोटॉन का मास और दो न्यूट्रॉन का मास अगर हम देखेंगे तो ये हीलियम न्यूक्लियस के मास से थोड़ा सा ज्यादा आता है। ये अजीब सी बात थी कि भाई हीलियम जो न्यूक्लियस है वो दो प्रोटॉन दो एटम की बात नहीं कर रहा हूं, एटम में तो इलेक्ट्रॉन भी आ गए, मैं अगर सिर्फ हीलियम न्यूक्लियस का मास किसी तरह से तराजू मेरे पास ऐसा हो जिससे हीलियम का मास मैं तौल पाऊं और न्यूट्रॉन प्रोटॉन का मास भी तौल पाऊं, तो देखा यह गया है कि हीलियम न्यूक्लियस का मास जो है वो दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन के मास से थोड़ा सा कम आता है। यही चीज ऑक्सीजन के साथ देखी गई, नाइट्रोजन के साथ, लोहे के साथ, पीतल, हर चीज के साथ ये चीज देखी गई। जैसे ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन में कितने होते हैं, अगर हम O two की बात करें तो O two के अंदर आठ प्रोटॉन और आठ न्यूट्रॉन होंगे ना, सोलह होते हैं उसके अंदर एटॉमिक नंबर। तो जो sixteen times the mass of proton, sorry eight times the mass of proton plus eight times the mass of neutron is greater than mass of oxygen nucleus. अगर हम ऑक्सीजन ऑक्सीजन न्यूक्लियस का देखें तो आठ प्रोटॉन का मास और आठ न्यूट्रॉन से मिलकर बना हुआ है, लेकिन उसका जो मास आता है उसके कॉन्स्टिट्यूएंट के मास से थोड़ा सा हमेशा कम आता है, और मास में ये जो कमी है इसी कमी को हम मास डिफेक्ट बोलते हैं। अब ऐसा हर एटम के साथ देखा गया, जितने भी एटम थे, जितने भी एटम क्या मतलब न्यूक्लियस थे, सबके साथ ऐसा देखा गया कि उनका जो मास आया वो उनके कॉन्स्टिट्यूएंट के मास से थोड़ा सा कम आया। अब ये अब एक एस्टेब्लिश जब हो गया कि भाई मास वास्तव में जो आता है वो थोड़ा सा कम आता है, तो सवाल ये पैदा हुआ कि ये मास गया कहां, तो कहां गया होगा मास ये?
एनर्जी में कन्वर्ट हुआ होगा, और वो जो एनर्जी में मास कन्वर्ट हुआ होगा, ठीक है, वो एनर्जी रिलीज होती है न्यूक्लियस से, जो एनर्जी निकलती है वो इसी इसी कारण तो निकलती है। थोड़ा सा मास डिफेक्ट आता है, मास कम हो जाता है और वो मास एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। तो मास डिफेक्ट जो है वो यही बताता है कि भाई किसी भी न्यूक्लियस का मास उसके कॉन्स्टिट्यूएंट के मास से थोड़ा सा कम होता है, और मास की ये जो कमी है इसी को हम लोग मास डिफेक्ट कहते हैं। ठीक है, तो इस बात को मैं नोट कर ले रहा हूं, mass of a nucleus is slightly less than mass of a nucleus is slightly less than the mass of mass of a nucleus is slightly less than the mass of its constituents. Mass of a nucleus is slightly less than the mass of its constituents. This loss of mass is called, this loss of mass is called mass defect. Mass of a nucleus is slightly less than the mass of its constituents. This loss of mass is called mass defect. Mass में ये जो कमी आती है इसे मास डिफेक्ट कहते हैं। और आगे हम लोग जब बाइंडिंग एनर्जी पढ़ेंगे तो हम लोग ये बात भी करेंगे कि ये मास जो है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो चुका है। ठीक है, खैर अभी फिलहाल ये मास डिफेक्ट जो है वो आ, हम लोग कैसे निकालते हैं ये मैं आपको बताने जा रहा हूं। जैसे मान लेते हैं कि कोई भी न्यूक्लियस है एक्स जेड ए, सब लोग इसका मतलब समझ गए होंगे। इसमें कितने प्रोटॉन होंगे, जेड न्यूट्रॉन कितने होंगे, ए माइनस जेड होंगे। ये एक न्यूक्लियस है मान लेते हैं, एटम नहीं है, हम न्यूक्लियस की बात कर रहे हैं यहाँ पर, एटम से मतलब नहीं है। तो ये एक एटम है। अगर मैं इसका मास डिफेक्ट निकालना चाहता हूं तो इसका मास डिफेक्ट जो आएगा डेल्टा एम, उसकी वैल्यू आएगी Z times the mass of proton plus A minus Z times the mass of neutron minus mass of nucleus X. ये इसका मास डिफेक्ट आ जाएगा। जो भी मास डिफेक्ट आएगा वो बेसिकली न्यूक्लियस का मास जो होता है वो कॉन्स्टिट्यूएंट के मास से थोड़ा सा कम होता है, और मास में ये जो कमी आती है इसका मास डिफेक्ट हो गया। तो भाई जेड प्रोटॉन थे तो जेड प्रोटॉन को मिलाया, ए माइनस जेड न्यूट्रॉन को मिलाया, तो ये तो हो गया कॉन्स्टिट्यूएंट का मास जिससे ये मिलकर बना हुआ है, ये न्यूक्लियस का मास हो गया, और ये जो मास में कमी आती है इसे मास डिफेक्ट कहते हैं। अब आगे चल करके बात आती है कि हम लोग मास डिफेक्ट एम यू में मेजर करते हैं। एम यू में इसलिए मेजर करते हैं क्योंकि न्यूक्लियस का मास बहुत कम होता है, वो एम यू में नापा ही जाता है। तो मास डिफेक्ट हम लोग एम यू में मेजर करते हैं। और जैसे मास डिफेक्ट मान लीजिए कि डेल्टा एम आ गया। तो उसके करस्पॉन्डिंग जो एनर्जी होगी, एक एम यू की जो एनर्जी होती है करस्पॉन्डिंग, मैंने बताया था पहले भी, वो कितनी होती है, nine thirty one point five M E V। एक एम यू जो होता है, एक एटॉमिक मास यूनिट के बराबर जो मास होता है नौ सौ तीस, लगभग नौ सौ इकतीस दशमलव पांच होता है, तो nine thirty one point five M E V के बराबर वो एनर्जी आती है, ठीक है। तो ये मास डिफेक्ट की वैल्यू आ गई। अब ये जो मास डिफेक्ट होता है, इसके लिए हमें ये पता होना चाहिए कि मास डिफेक्ट निकालना है तो प्रोटॉन का मास कितना है, न्यूट्रॉन का मास कितना है और न्यूक्लियस का मास कितना है। कई बार ऐसा होता है न्यूक्लियस का मास नहीं देते हैं, इसको समझिएगा, ये कंसेप्चुअल पॉइंट है। कई बार क्वेश्चन में न्यूक्लियस का मास नहीं देते हैं, एटम का मास देते हैं। तो अगर न्यूक्लियस का मास नहीं दिए तो एटम का जो मास आएगा वो अगर दिया हुआ है तो आपको थोड़ी सी उसमें बारीकी रहती है, आपको न्यूक्लियस का मास निकालने के लिए एटम के मास में से जेड एम ई मतलब जेड इलेक्ट्रॉनों का मास सब्ट्रैक्ट कर दें। जैसे मान लीजिए कि आपको ऑक्सीजन एटम का मास दिया है, अब आप ऑक्सीजन न्यूक्लियस का मास निकालना चाहते हैं तो उसमें से ऑक्सीजन एटम में से आठ इलेक्ट्रॉन निकाल दें तो न्यूक्लियस बन जाएगा। तो एटम के मास में से जितने भी इलेक्ट्रॉन हैं, जैसे मान लीजिए आठ इलेक्ट्रॉन है ऑक्सीजन में, तो माइनस एट एम ई कर देंगे तो उसका मास जो है वो न्यूक्लियस का मास आ जाएगा। कई बार न्यूक्लियस का मास दिया रहता है, कई बार नहीं दिया रहता है। नहीं दिया है न्यूक्लियस का मास तो एटम का मास देंगे, एटम के मास में से इलेक्ट्रॉनों का मास को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो न्यूक्लियस का मास आ जाएगा। तो ये जो है इसको हम लोग मास डिफेक्ट के नाम से जानते हैं और इसको एम यू में मेजर करते हैं। पहले बोल भी देना हूं, mass defect, mass defect is measured measured in A M U. M U में इसको मेजर किया जाता है और एक मास डिफेक्ट की जो वैल्यू आती है, एक एम यू जो होता है nine thirty one point five M E V के बराबर होता है। वन एम यू जो है वो इतने के बराबर होता है। तो ये तो मास डिफेक्ट है, ये मास डिफेक्ट जो है यही इसी का पूरा खेल होता है। जितना मास डिफेक्ट, जिस रिएक्शन में जितना ज्यादा मास डिफेक्ट है उतनी ज्यादा एनर्जी निकलेगी, जितनी ज्यादा एनर्जी निकलेगी उतना ज्यादा वो हमारे लिए यूजफुल है, क्योंकि एटम एटम के अंदर हम लोग बेसिक जो पर्पज अपना है वो तो एनर्जी की ही स्टडी है, एनर्जी हम लोग स्टडी करना चाहते हैं। तो ये मास डिफेक्ट हो गया। अब उसके बाद इसके अंदर एक और टर्म आता है मास डिफेक्ट के बाद, binding energy. Binding energy binding energy इसको हम लोग बी ई से दिखाते हैं, हिंदी में इसका नाम है बंधन ऊर्जा, ठीक है। तो अब ये बाइंडिंग एनर्जी जो है वो क्या है, इसको पहले समझ लीजिए, फिर मैं नोट करने का टाइम दे दूंगा। बाइंडिंग एनर्जी, न्यूक्लियस की बाइंडिंग एनर्जी, एक एटम की बाइंडिंग एनर्जी होती है जिसका मैंने आपको रूल बताया था जब एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ाया था। तो एटम की बाइंडिंग एनर्जी, न्यूक्लियस की बाइंडिंग एनर्जी क्या होती है मैं समझा रहा हूं। इसमें होता क्या है कि जब भी कोई न्यूक्लियस बनाया जाएगा अपने कॉन्स्टिट्यूएंट से तो मास में डिफेक्ट आएगा, अभी इस बारे में बात हो चुकी है। जब भी कोई न्यूक्लियस बनेगा, मान लेते हैं कि दो एम यू दो एम यू मिलके बने, तो दो एम यू दो एम यू मिलके बने तो बनना तो चार चाहिए था, लेकिन आएगा थ्री पॉइंट नाइन ही, कम आएगा, तो वो मास में कमी आएगी। अब ये जो मास में कमी होती है, ये मास के अंदर जो कमी आ रही है ये एनर्जी के फॉर्म में निकल जाती है, उस न्यूक्लियस से एनर्जी के फॉर्म में निकल जाती है, उसी एनर्जी को हम बाइंडिंग एनर्जी कहते हैं। मतलब क्या है कहने का कि जब भी कोई न्यूक्लियस अपने कॉन्स्टिट्यूएंट से बनाया जाएगा तो उस प्रोसेस में जो एनर्जी रिलीज होगी, कम से कम जितनी एनर्जी रिलीज होगी वही उसकी बाइंडिंग एनर्जी है। ऐसे समझिए आप, दो एम दो एम यू और दो एम यू मिलके बने चार एम यू, लेकिन जो बना वो थ्री पॉइंट नाइन ही था, तो zero point one M U के बराबर मास का लॉस हुआ। अब एनर्जी जो रिलीज होगी वो कितनी होगी, zero point one into nine thirty one point five के बराबर एनर्जी रिलीज होगी, और वो एनर्जी जो है वो निकल जाएगी बाहर की तरफ। तो बाइंडिंग एनर्जी या बंधन ऊर्जा का मतलब ये होता है कि जब भी कोई न्यूक्लियस अपने कॉन्स्टिट्यूएंट से बनाया जाता है तो उस प्रोसेस में जितनी एनर्जी रिलीज होती है उसे बाइंडिंग एनर्जी कहते हैं। इसका उल्टा भी सही है कि कोई बना बनाया न्यूक्लियस है, उस बना बनाया न्यूक्लियस है, अगर हम उसको तोड़ना चाहते हैं तो तोड़ने के लिए जितनी एनर्जी देनी पड़ेगी हमें वो भी बाइंडिंग एनर्जी कही जाएगी। जैसे मान लीजिए कि न्यूक्लियस बना और बनने के बाद सौ एम ई वी एनर्जी रिलीज हुई थी, तो अगर वही सौ एम ई वी हम उसको वापस कर दें तो जो उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो सब दूर दूर चले जाएंगे। तो न्यूक्लियस को तोड़ने के लिए, किसी भी बने बनाए न्यूक्लियस को तोड़ने के लिए जितनी एनर्जी की जरूरत पड़ती है कम से कम, वो भी बाइंडिंग एनर्जी है। बेसिक डेफिनेशन जो फंडामेंटल है वो यही है कि जब भी कोई न्यूक्लियस बनता है, न्यूक्लियस का फॉर्मेशन होता है, तो फॉर्मेशन के दौरान वो जितनी एनर्जी रिलीज करता है वो बाइंडिंग एनर्जी होती है। तो बाइंडिंग एनर्जी को मैं डिफाइन कर दे रहा हूं, it is the it is the amount of energy it is the amount of energy released it is the amount of energy released when a nucleus is formed. It is the amount of energy released when a nucleus is formed from its constituents. It is the amount of energy released when a nucleus is formed from its constituents. जब कोई न्यूक्लियस अपने कॉन्स्टिट्यूएंट से बनता है, जो भी इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं उनसे जब ये बनता है तो जो एनर्जी रिलीज होती है उसी को हम लोग बाइंडिंग एनर्जी कहते हैं। ठीक है, और बाइंडिंग एनर्जी की जो वैल्यू है, अगर हम बाइंडिंग एनर्जी की वैल्यू लिखें तो ये बराबर होगा मास डिफेक्ट इंटू nine thirty one point five. ध्यान रहे मास डिफेक्ट जो है हम एएमयू में ले रहे हैं। अगर मास डिफेक्ट हमने एमयू में निकाला तो जो बाइंडिंग एनर्जी की वैल्यू आएगी वो nine thirty delta M into nine thirty one point five M E V के बराबर हो जाएगी। अब एक सवाल इसमें पैदा होता है कि बाइंडिंग एनर्जी अगर मान लीजिए ज्यादा है तो न्यूक्लियस ज्यादा स्टेबल होगा, या बाइंडिंग एनर्जी कम है तो न्यूक्लियस ज्यादा स्टेबल होगा। बाइंडिंग एनर्जी जो है उससे न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी में कोई रिलेशन निकाल सकते हैं क्या? बताएं कुछ। कम बाइंडिंग एनर्जी पे स्टेबिलिटी ज्यादा होगी या ज्यादा बाइंडिंग एनर्जी पे ज्यादा? ज्यादा पे ज्यादा होगी ना, ऐसा क्यों?
क्योंकि अगर हमें उसको ब्रेक करना होगा तो ज़्यादा।
तो ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, सीधी सी बात है। बाइंडिंग एनर्जी की दो डेफिनेशन मैंने बताई ना, एक तो ये कि वो बनता है तो जो एनर्जी निकलती है वो बाइंडिंग एनर्जी है, और दूसरी ये कि अगर वो बना बनाया है उसको तोड़ने के लिए जितनी एनर्जी खर्च करनी पड़ती है वो भी बाइंडिंग एनर्जी है। तो अगर बना बनाया है और तोड़ने के लिए ज्यादा खर्च करनी पड़ी तो इसका मतलब न्यूक्लियस ज्यादा स्टेबल है, तोड़ने के लिए कम एनर्जी खर्च करनी पड़ी तो कम स्टेबल है। तो न्यूक्लियस की जो स्टेबिलिटी है वो उसकी बाइंडिंग एनर्जी से जुड़ी हुई होती है, ठीक है। जितनी ज्यादा बाइंडिंग एनर्जी होगी न्यूक्लियस उतना ज्यादा उसकी स्टेबिलिटी होगी, यानी हमें उतनी ही ज्यादा एनर्जी उसको देनी पड़ेगी। तो मैं बाइंडिंग एनर्जी की दूसरी वाली डेफिनेशन भी लिख देता हूं, वो भी काम आती है। दूसरी डेफिनेशन भी लिखता हूं मैं, B E is the minimum, minimum ना भी लिखते तो अंडरस्टूड है, B E is the minimum amount of minimum amount of energy required, B is the minimum amount of energy required to break a nucleus nucleus into its constituents. B is the minimum amount of energy required to break a nucleus into its constituents. Binding energy जो है वो आ, कम से कम एनर्जी जो होती है किसी भी न्यूक्लियस को उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स में ब्रेक करने के लिए जो कम से कम एनर्जी की जरूरत पड़ती है उसको हम लोग बाइंडिंग एनर्जी के नाम से जानते हैं। तोड़ने के लिए या बनने पे जितनी निकलती है वो भी उसकी बाइंडिंग एनर्जी होती है।